हमारी प्रकृति ने हमें अच्छे स्वास्थ्य के लिए कई अच्छी चीज़ें उपहार में दी हैं, जिनका हम अलग-अलग तरह से सेवन करके अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं। इसके लिए आपको बस उसके पोषक तत्वों और इस्तेमाल का सही तरीका पता होना चाहिए। आज हम आपको एक ऐसे ही प्राकृतिक तत्व की खूबियां बताने जा रहे हैं। हम सब ने समुद्र या नदियों के किनारे मिलने वाले शंख जरूर देखा होगा। दरअसल हिंदू धर्म में इस्तेमाल होने वाले शंख और नदियों के किनारे मिलने वाले शंख में थोड़ा सा अंतर होता है, लेकिन आज हम आपको उन शंखों की बात कर रहे हैं या बताने वाले हैं जो बचपन में हम सबके खेलों का हिस्सा हुआ करते थे। इस शंख या सीप के कई फायदे हैं। इनमें कैल्शियम, आयरन, प्रोटीन और लो फैट होता है। साथ ही इसमें विटामिन बी ट्वेल्व भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसके सेवन से आपको जोड़ों के दर्द, कमर के दर्द और blood circulation जैसी समस्याओं में बहुत फायदा होता है। तो आइए इसके लाभ और इस्तेमाल के बारे में विस्तार से जानते हैं। नमस्कार और स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Knowledge Sathi पर। दोस्तों, इन शंख से बनने वाले भस्म को शंख भस्म कहा जाता है। शंख भस्म का प्रयोग पुरानी अपचन समस्याओं, डिस्पेप्सिया, एसिडिटी, गैस्ट्रोफिजियल रिफ्लेक्शन यानी कि G E R D, ulcer, dysentery और पीलिया जैसी बीमारियों में प्रयोग में किया जाता है। दूषित भोजन और पेय लगातार पाचन तंत्र को नुकसान पहुंचाते हैं और कमजोर करते हैं। शंख भस्म आपके पाचन को बढ़ावा देती है। ये चिकित्सीय रूप से साबित भी हुआ है। इसका दुष्प्रभाव नहीं है। अगर आप नियमित रूप से इसका सेवन करें तो शंख भस्म आपको पाचन रोगों को दूर करने में बहुत ही सहायता प्रदान करती है। तो आइए दोस्तों जानते हैं इसके ऐसे ही कुछ और लाभ के बारे में। दोस्तों, शंख भस्म का प्रयोग जोड़ों के दर्द में किया जाता है। शंख भस्म में कैल्शियम की भरपूर मात्रा पाई जाती है। जोड़ों के दर्द या कमर के दर्द में शंख के सेवन से काफी आराम मिलता है। साथ ही शंख कोलेजन का भी अच्छा स्रोत होता है, जो आपकी त्वचा और अन्य कोशिकाओं के लिए भी फायदेमंद साबित होता है। दोस्तों, लाल रक्त कणिकाओं को बढ़ाने के लिए यानी कि रेड ब्लड सेल्स को बढ़ाने के लिए भी शंख भस्म का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, शंख भस्म में विटामिन बी ट्वेल्व प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। विटामिन बी ट्वेल्व की मदद से रेड ब्लड सेल्स के उत्पादन में मदद मिलती है। इसके अलावा विटामिन बी ट्वेल्व से आपकी याददाश्त और दिन भर ऊर्जा बनाए रखने में भी आपको मदद मिलती है। ऐसे में दोस्तों आप शंख भस्म का प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, एनीमिया में भी इसका प्रयोग किया जाता है, क्योंकि शंख भस्म में आयरन की भी उच्च मात्रा पाई जाती है। इसके उपयोग से एनीमिया जैसी समस्याएं ठीक हो जाती हैं। इसके अलावा यह आपके मेटाबॉलिज्म ठीक करने में मदद करता है। महिलाओं के लिए आयरन की पर्याप्त मात्रा बहुत ज़रूरी होती है। ऐसे में महिलाएं शंख भस्म का प्रयोग जरूर करें। दोस्तों, ये ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करने का काम करता है।
High blood pressure silent killer माना जाता है। इससे बचने के लिए आप उचित मात्रा में शंख भस्म का सेवन कर सकते हैं। इसमें मौजूद दाल, शकरकंद और अन्य सब्जियों के मुताबिक ज़्यादा पोटेशियम की मात्रा पाई जाती है। पोटेशियम की मात्रा का पर्याप्त सेवन करने से आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है। ये सोडियम की मात्रा को भी संतुलित करने का काम करता है। ऐसे में अगर आपको भी हाई ब्लड प्रेशर की समस्या रहती है तो आप भी शंख भस्म का प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, शरीर के विकास के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है, क्योंकि इसमें उच्च मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है जो आपके शरीर के विकास के लिए बहुत ही अच्छा होता है। खासकर किशोर और बड़े हो रहे बच्चों के लिए तो बहुत ही ज़रूरी होता है। ऐसे में आप बच्चों को भी शंख भस्म का प्रयोग करा सकते हैं, लेकिन बच्चों को देने से पहले किसी आयुर्वेदाचार्य से इसके बारे में सलाह ज़रूर लें। दोस्तों, heart के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है, क्योंकि शंख भस्म में भरपूर मात्रा में ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाया जाता है, जो heart हेल्थ के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। इसका सेवन रेड ब्लड सेल्स के लिए बहुत अच्छा होता है। साथ ही ये स्ट्रेस और तनाव को भी दूर करने के लिए जाना जाता है। दोस्तों, इससे होने वाले अगर हम कुछ और फायदों की बात करें तो दोस्तों एसिडिटी के लिए आप शंख भस्म का प्रयोग कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपके यकृत वृद्धि है या फिर तिल्ली में दोस्तों वृद्धि हो गई है तब भी आप शंख भस्म का प्रयोग कर सकते हैं। अल्सर के लिए दोस्तों इसका प्रयोग बहुत ज़्यादा किया जाता है। अल्सर होने पर वैद्य शंख भस्म को अन्य औषधियों के साथ मिलाकर इसके सेवन की सलाह देते हैं। बहुत लंबे समय से दोस्तों अगर आपको एसिडिटी की समस्या बनी हुई है और आपकी नलियां क्षतिग्रस्त हो गई हैं, तब भी दोस्तों आप इसका प्रयोग करके अपनी एसिडिटी की समस्या को ठीक कर सकते हैं। वहीं पतले दस्त आना और डायरिया जैसी समस्याओं में भी दोस्तों इसका प्रयोग लाभदायक माना जाता है। वहीं त्वचा संबंधी दोस्तों परेशानियों में भी इसका प्रयोग किया जाता है, जैसे कि कील मुहासे और फुंसियाँ। अब दोस्तों बात करते हैं इसे बनाने की विधि के बारे में कि शंख भस्म को आप दोस्तों खुद से कैसे बना सकते हैं। तो दोस्तों दरअसल शंख का सेवन भस्म के रूप में ही करना सबसे अच्छा माना जाता है। इसके लिए हम आपको शंख भस्म बनाने का सबसे आसान तरीका बता रहे हैं। इसकी मदद से दोस्तों आप घर पर ही शंख भस्म बना सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आप एक घड़ा लें और शंख को नारियल की रस्सी में लपेटकर घड़े में रख दीजिए। फिर घड़े को जलते हुए उपले पर रखकर शंख को जलने दें। साथ ही घड़े का मुंह एक ढक्कन से बंद कर दें और तीन दिन बाद शंख को घड़े से निकालें। शंख अपने आकार में ही रहेगा, लेकिन वह दूसरी तरफ से जल चुका होगा। तो दोस्तों उसे आप आसानी से पीस लें। इसे राख को एक डिब्बे में रख लें। इसके सेवन के भी दोस्तों फिर कई तरीके हैं। शंख भस्म को दोस्तों आप शहद के साथ खा सकते हैं। इसके लिए आप शहद में थोड़ी मात्रा में शंख भस्म को मिला लीजिए। इसके लिए दोस्तों आपको आधा ग्राम ही शंख भस्म लेना है। इसकी मात्रा को दोस्तों बहुत ज़्यादा ध्यान में रखना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा मात्रा लेने से दोस्तों आपको पेट से जुड़ी समस्याएं बढ़ सकती हैं।
अगर आपको डायबिटीज़ की समस्या है तो दोस्तों आप आधा ग्राम शंख भस्म को पानी के साथ मिलाकर खा सकते हैं। इससे भी दोस्तों आपको फायदा मिलता है। वहीं अगर आपको पेट में कीड़े की समस्या है तो दोस्तों आप आधा ग्राम शंख भस्म को बटर के साथ भी खा सकते हैं। आप चाहें तो दोस्तों इसे हल्दी में मिलाकर भी खा सकते हैं। इसके लिए दस ग्राम हल्दी और दो ग्राम शंख भस्म मिलाकर अपनी रोज़ पानी के साथ में आप इसका सेवन कर सकते हैं। इसका प्रयोग दोस्तों आंवले के साथ में भी किया जाता है। इसके लिए आप दस ग्राम आंवला चूर्ण और दो ग्राम शंख भस्म मिलाकर पानी के साथ इसका सेवन कर सकते हैं। इससे आपको दोनों का लाभ मिल जाएगा। आंवला के अलावा दोस्तों कपूर के साथ में भी इसका प्रयोग किया जाता है। इसके लिए आपको दस ग्राम कपूर की आवश्यकता होती है और दो ग्राम शंख को दोस्तों आपको मिला लेना होता है। और दोस्तों फिर आप इसे एक बाउल में गर्म करके पानी में इसकी आधा ग्राम मात्रा डाल दीजिए। उसके बाद इसकी खुशबू को भाप के रूप में आप इसे ले सकते हैं। इससे दोस्तों आपके लंग्स को बहुत ही ज़्यादा फायदा मिलता है। अगर दोस्तों आप इसे बनाना नहीं चाहते हैं या आप इसे बनाना नहीं जानते हैं तो दोस्तों आप मार्केट से बने बनाए शंख भस्म के कैप्सूल और पाउडर को भी खरीद सकते हैं। बाजार में कई सारी कंपनियां दोस्तों इसे बनाकर बेचती हैं, जिसे दोस्तों आप खरीद कर इसका प्रयोग करना शुरू कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर परेशानी बहुत ज़्यादा हो और आपको इसके प्रयोग समझ में ना आ रहा हो तो किसी आयुर्वेदाचार्य से सलाह लेकर ही दोस्तों इसका प्रयोग करना शुरू करें। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने बात की शंख भस्म के बारे में। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और जुड़ें हमारे चैनल knowledge sathi के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।